जल्द ही कर्नाटक में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले यहाँ की सत्ताधारी congress ने एक बड़ा सियासी दांव चला है, जिसकी काट बीजेपी के पास नहीं है। राज्य कैबिनेट ने लिंगायत को अलग धर्म का दर्जा देने का अहम फैसला लिया है। राजनीतिक गलियारों में राज्य सरकार के इस फैसले को मास्टर स्ट्रोक की तरह देखा जा रहा है। लिंगायत समाज पहले वैदिक धर्म का ही पालन करता था, लेकिन कुछ कुरीतियों को दूर करने और उनसे बचने के लिए लिंगायत संप्रदाय की स्थापना की गई। समाज सुधारक बासवन्ना ने लिंगायत समाज की स्थापना की थी, जिन्हें भगवान बासवेश्वरा भी कहा जाता है। बासवन्ना का कहना था कि लोगों को उनके जन्म के मुताबिक नहीं, बल्कि काम के आधार पर बांटा जाना चाहिए, जबकि हिंदू धर्म में जन्म के आधार पर वर्ग का निर्माण होता है। बासवन्ना ने वेदों को खारिज किया था। इसके साथ साथ वो मूर्ति पूजा के भी खिलाफ थे। लिंगायत समाज को कर्नाटक की अगड़ी जातियों में गिना जाता है। कर्नाटक की आबादी का सत्रह फ़ीसदी लिंगायत हैं। अच्छी खासी आबादी और आर्थिक रूप से मज़बूत होने की वजह से कर्नाटक की राजनीति पर लिंगायत का काफ़ी असर है। अस्सी के दशक की शुरुआत में रामकृष्ण हेगड़े ने लिंगायत समाज का भरोसा जीता। हेगड़े की मृत्यु के बाद बीएस येदियुरप्पा लिंगायतों के नेता बनकर उभरे। 2013 में भ्रष्टाचार के मामले में बीजेपी ने येदियुरप्पा को सीएम पद से हटाया तो लिंगायत समाज ने बीजेपी को वोट ही नहीं दिया। नतीजतन congress फिर से सत्ता में लौट आई। अब बीजेपी फिर से लिंगायत समाज में गहरी पैठ रखने वाले येदियुरप्पा को सीएम उम्मीदवार के तौर पर आगे रख रही है। अगर congress लिंगायत समुदाय के वोट को तोड़ने में सफल होती है तो ये कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए नुकसानदेह साबित होगा। लिंगायत समुदाय के लोग हिंदू धर्म से अलग मान्यता की मांग लंबे अरसे से कर रहे थे। नाराज़ लिंगायत संगठनों ने 2011 की जनगणना के वक्त अपने लोगों के बीच ये अभियान चलाया कि वो जनगणना फॉर्म में अपना जेंडर न लिखें। कर्नाटक में ऐसा माना जाता है कि लिंगायत जिसको समर्थन दें, उनके सिर पर प्रदेश का ताज आता है। और अभी राज्य के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया भी लिंगायतों की मांग का खुलकर समर्थन कर रहे हैं। कर्नाटक में 2018 में चुनाव हैं। ऐसे में लिंगायत समुदाय इसमें काफ़ी अहम भूमिका अदा कर सकता है। Video desk, Amar Ujala TV, New Delhi.